नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे एनिमेट सीसी के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हम कोई भी सीन को कैसे क्रिएट करते हैं। आपके पास बहुत सारा जो है इलस्ट्रेटर पहले से पड़े होते हैं और वो सबको कलेक्ट करके एक सीन पे हम लेके कैसे आते हैं, आज के इस वीडियो में आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट। तो दोस्तों ये हमारे पास एक ब्लैंक स्क्रीन है, मैं इस पे जो है एक सीन को क्रिएट करूँगा। तो दोस्तों सीन क्रिएट करने से पहले मैं आपको पीछे वीडियो आपको दिखा रहे थे कि हमने किसान को कैसे क्रिएट किए हैं। अगर आप यहाँ पे देखें तो हम इस किसान को कैसे क्रिएट किए हैं और उसी टाइप से हमने वोमेंस का भी एक क्रिएट करके दिखाया था। और पीछे इस जो कैरेक्टर हमारे पास ये जो बच्चा है इसको भी मैंने क्रिएट करके आपको दिखाए थे और इसी सब को जोड़ के मैं एक सीन्स को क्रिएट किया हूँ। हमने दोस्तों पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे कि इस किसान को हमने कैसे क्रिएट किए हैं। तो अगर आप एक बार क्रिएट कर लेते हैं तो इस कैरेक्टर को आप कहीं भी यूज कर सकते हैं, जहां भी आपको मन करे उसको आप यूज कर सकते हो। तो हम इसको सिंपली वे में इसको हम कॉपी करते हैं। यहाँ से कॉपी करने के बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पे पेस्ट कर दिया, हमारे पास ये जो है कैरेक्टर ऑलरेडी आ गया है। अब इसमें जो है देख सकते हैं आप, हर कोई जो है अलग-अलग बना हुआ है। हम इसको बाद में देखेंगे, पहले हम सीन्स को जो है क्रिएट कर लेते हैं। और हमारे पास जो है कुछ पीएनजी पड़े हैं इसके बैकग्राउंड के लिए। तो पीएनजी हमारे पास देखिए ये जो है एक होम है, इसको मैं क्या करता हूँ यहाँ से इंपोर्ट करता हूँ। यहाँ पे हमारे पास जो है ये आ गया। इसको मैं अलग लेयर पे रखूँगा, कंट्रोल एक्स किए और एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और कंट्रोल we कर देते हैं। ये हमारे पास जो है ये सीन क्रिएट हो गया। इसको हम पीछे ले जाते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, हम मान लीजिए हमारे पास जो है कुछ वोमेन्स का भी पिक्चर है हमारे पास। मान लीजिए यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे देखिए कुछ इस टाइप से सीन क्रिएट किया है। और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इस वोमेन को लेता हूँ। यहाँ से इसमें देखिए एक वोमेन है, मैं इसी वोमेन को लेता हूँ और इसको कॉपी करता हूँ यहाँ से और यहाँ से हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। इसको भी मैं एक न्यू लेयर पे क्रिएट करता हूँ। हर किसी को अलग-अलग लेयर पे क्रिएट करना ज़रूरी होता है, तो उससे क्या होगा कि आप एनिमेशन जो है सही से कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये इसका जो है अभी देखिए बहुत बड़ा आ रहा है, क्योंकि घर से बड़ा तो आदमी नहीं हो सकता है, तो हम इसको छोटा करेंगे कि एक लगे कि हाँ घर पे है। तो अब देखिए ये इतना बड़ा है, ठीक है इतना बड़ा, क्योंकि घर जो है पीछे है तो थोड़ा सा इससे हम बड़ा ही रखेंगे। और उसके बाद हमारे पास एक गाय है, हमारे पास देखिए ये गाय है। हम इसको क्या करते हैं, यहाँ से कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद जो है हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं।
अब ये गाय को भी हमको सेट करना पड़ेगा, तो हम इसको क्या करते हैं, कंट्रोल एक्स करते हैं, पहले एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, कंट्रोल we. कभी भी आप काम करें तो उसको न्यू लेयर पे, और इस गाय को हम इतना बड़ा रखते हैं और इसको मान लीजिए हम यहाँ पे रखते हैं थोड़ा साइड में, इसको ऊपर कर देते हैं, इसको यहाँ पे रखते हैं, इसको भी हम यहाँ पे रखते हैं। और हमारे पास जो है हमने यहाँ पे एक बच्चा को भी सेट किए थे, तो इसको मैं क्या करता हूँ यहाँ से ही कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पे आने के बाद एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और वी कर देते हैं। अब ये जो है हमारा जो है इस टाइप से सेट हो गया। आप जहाँ भी रखना चाहते हैं इस सभी को हम जो है एनिमेट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों क्या होता है कि आप जब भी कोई cartoon बनाते हैं या कुछ भी बनाते हैं तो उसको आप एक बार अगर एनिमेट कर लेते हैं तो उसको जो है बहुत जगह यूज कर सकते हैं। मान लीजिए हम अगर इसको चाहें तो कलर चेंज करके हम दूसरे cartoon में भी यूज कर सकते हैं, कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। तो इसको एनिमेशन कैसे करते हैं, मान लीजिए हमारे पास एक ये कैरेक्टर बना हुआ है जिसमें कि हम वॉकिंग करा देते हैं, एक स्टेप हम कराएंगे और वो उसको लूप में चलाते हैं। हम बार-बार जाके हम जो है हर किसी को वॉकिंग नहीं कराते हैं, हम एक वॉकिंग कराएंगे और उसको लूप में चलाते हैं। तो कैसे चलाते हैं लूप में, मैं अभी दिखाता हूँ आपको। मान लीजिए इसको हम वॉक कराना है, तो वॉक कराने के लिए हम क्या करेंगे, इसको पहले यहाँ से हम सभी को डिलीट कर देते हैं, एक जो है एक फ्रेम रखते हैं हम, और हमने देख लिया कि ये हमारा कैरेक्टर बिल्कुल सही है। हमने ऑलरेडी इस पे हम आपको वीडियो दिखा चुके हैं पीछे, अगर नहीं देखे तो प्लीज़ पीछे जाकर देख सकते हैं, या आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा लिंक इसका, और ऊपर आई बटन आ रहा है वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो हम इसको क्या करेंगे, सेलेक्ट करते हैं, पूरा पूरा सेलेक्ट किए और राइट बटन क्लिक करते हैं, वहाँ से करते हैं डिस्ट्रीब्यूट लेयर। डिस्ट्रीब्यूट लेयर करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको एक बार हम एनिमेशन करेंगे तो हम क्या करेंगे, इसको 40 फ्रेम तक एनिमेशन करते हैं। यहाँ से हम 40 फ्रेम पे जाते हैं और इससे पहले क्या करते हैं, एक इसके स्टेप बना लेते हैं हम। स्टेप कैसे बनाएंगे, फर्स्ट फ्रेम पे जाते हैं यहाँ पे और इसको हम यहाँ से सेलेक्ट करते हैं और इसको मैं यहाँ रखता हूँ, इसको थोड़ा सा पीछे कर देते हैं इस टाइप से। इसी टाइप से इसको सेलेक्ट करते हैं और इसको हम कर देते हैं इस तरह, ठीक है, इस तरफ कर दिए। अब इसके जो धोती है इसको भी थोड़ा सा मैं जो है पैर के साथ में खींच जाएगा थोड़ा सा, ये हो गया। और इसको थोड़ा सा और रोटेट कर सकते हैं, चलिए ठीक है इतना। अब क्या करते हैं, इस हाथ को जो है, ये हाथ जो है हमारा आगे की ओर होगा, इसको थोड़ा सा इस टाइप कर देते हैं और ये हाथ जो है हमारा पीछे की ओर रहेगा इस टाइप से इधर की ओर। ये हमारा जो है एक स्टेप ये क्रिएट हो गया। अब इसको हम क्या करेंगे, 40 फ्रेम तक जाते हैं और यहाँ से एक एफ सिक्स प्रेस करते हैं और एक जो है 20 फ्रेम पे एफ सिक्स प्रेस करते हैं। अब क्या करेंगे, हमारा जो है एक स्टेप और क्रिएट करना है। 20 फ्रेम पे आते हैं। अब 20 फ्रेम पे आने के बाद क्या करेंगे, पहले तो इस हाथ को हमको आगे की ओर करना पड़ेगा, आगे की ओर करते हैं। इस हाथ को हम पीछे की ओर करते हैं। अभी हम सभी को ऑन कर देते हैं इस टाइप से। और यहाँ पे ये जो पैर है इसका, इसको हमको आगे करना है। इसको मैं आगे कर देता हूँ और ये जो आगे वाला पैर है इसको हम पीछे करेंगे इस टाइप से। और ये जो धोती है इसको भी हम थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं, ये पीछे चला जाएगा इस टाइप से, ठीक है। अभी देखिए इस टाइप से हो गया है, लेकिन हमारा जो है अभी एनिमेशन तो ऐसे हुआ नहीं, ऐसे चलता नहीं है। तो इसको मैं थोड़ा सा और सेटिंग करूँगा। तो हम क्या करते हैं, पहले इसको सभी को सेलेक्ट करते हैं, राइट बटन क्लिक करते हैं और क्लासिक ट्विन कर देते हैं। अभी देखिए स्मूथ सा चलना शुरू हो गया ये। अब क्या करेंगे, हमें जो है 10 फ्रेम पे आते हैं। हमने वॉकिंग के लिए ऑलरेडी आपको दोस्तों बता चुका हूँ किस टाइप से वॉकिंग कराते हैं। यहाँ पे आए, अब की बार हम क्या करेंगे, जो पीछे पैर था, मान लीजिए पीछे है, इसको हम उठाएंगे यहाँ से, यहाँ से इसको, इसको थोड़ा सा हम आगे की ओर करते हैं, इसको स्टेप्स करते हैं और यहाँ से यहाँ पे, ठीक है। अभी देखिए यहाँ से देखिए, यहाँ से उठा और यहाँ पे रख दिया। यहाँ पे देखिए हमारा ये जो है पैर सही नहीं आ रहा, तो हम इसको सेट कर लेते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद हम पीछे वाले पैर को सेट करेंगे, इसको थोड़ा सा हम आगे की ओर लेते हैं, इस वाले को हम इस टाइप से सेट करते हैं।
यहाँ पे, ठीक है। और इसको हम क्या करते हैं, देखते हैं आगे बढ़ा के। यहाँ पे देखिए ये पैर जो है फिर से गलत आ रहा है, इसको मैं यहाँ पे रखूँगा, यहाँ पे। और इसके जो ये जो धोती है इसको भी मैं थोड़ा सा सेट चाहे तो कर सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद इसको थोड़ा सा मैं बाहर की ओर कर देता हूँ, इसको भी थोड़ा आगे, इसको भी थोड़ा आगे, इस टाइप से। अभी देखिए हमारा एक स्टेप जो तैयार हो गया। अब क्या करेंगे, यहाँ पे जब कैरेक्टर है तो ये थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, यहाँ पे कैरेक्टर है थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, यहाँ पे कैरेक्टर है थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ। अभी क्या होगा, लगेगा जैसे चल रहा है। देखिए हमारा कैरेक्टर बिल्कुल परफेक्ट हो गया। हमने एक स्टेप बनाया, उसके बाद हम वापस जाते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको मान लीजिए इसको चलाना है, चलाना है तो कैसे चलाएंगे, मान लीजिए कुछ दूर तक हम फ्रेम क्रिएट करते हैं। मान लीजिए 200 फ्रेम तक, हमने 200 फ्रेम तक यहाँ से एफ फाइव प्रेस कर देते हैं, एफ सिक्स प्रेस कर देते हैं, मान लीजिए एफ सिक्स प्रेस कर दिए। अभी देखिए ये लूप में चलेगा, आप देख सकते हैं ये जो है कंटिन्यू चल रहा है, आप कहीं भी रुकेगा नहीं, देख सकते हैं। और इस बच्चे में ऑलरेडी जो है एनिमेशन लगा रखा था, तो आप देख सकते हैं इसका जो है बॉल जंप हो रहा है। अब इस कैरेक्टर को हमको वॉक कराना है। मान लीजिए फर्स्ट फ्रेम पे हमारा जो है ये यहाँ पे है, ठीक है, और जब लास्ट फ्रेम पे आया तो ये यहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया, मान लीजिए इस यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, इसको हम राइट बटन क्लिक करते हैं और क्लासिक ट्विन लगा देते हैं। अभी देखिए ये चलना शुरू हो गया, देखिए आप देख सकते हैं इस टाइप से चलना शुरू हो गया। अब क्या हुआ कि ये जो लड़का है इसके ऊपर से आ रहा है और गेंद इसके नीचे से आ रहा है, अजीब सा लग रहा है। तो हम इसको क्या करेंगे, इसके ऊपर से लेके आएंगे। देखिए ये लेयर को हमने ऊपर कर दिया, ये ऊपर आ गया। अब इसमें आप देख सकते हैं एक तरह का ये सीन क्रिएट हो गया, लेकिन सीन क्रिएट हुआ, स्टैटिक सीन क्रिएट हुआ जो कि अच्छा नहीं लगता है। तो हम इसमें एक कैमरा सेट करेंगे। तो कैसे कैमरा लगाते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। आपका यहाँ पे लेयर सेलेक्ट है और यहाँ पे देखिए एक कैमरा का सिंबल बना हुआ है। अगर दोस्तों ये कैमरा नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे देखिए कैमरा का ऑप्शन है, आप यहाँ पे आ जाएगा। तो इस पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए एक लेयर में जो है कैमरा का ऑप्शन बन गया और एक ऑप्शन यहाँ पे देखिए आपके पास आ गया। तो इसको कैसे यूज करते हैं, मान लीजिए हमारा जो है यहाँ पे है, ये चाहता हूँ मैं क्या, ये कैरेक्टर धीरे धीरे बड़ा हो जाए।
तो बड़ा हो जाए धीरे धीरे तो कैसे बड़ा होगा, तो यहाँ पे मान लीजिए जाते हैं हम 75 फ्रेम पे और एफ सिक्स प्रेस करते हैं। अभी हमारा कुछ नहीं हुआ, एफ सिक्स प्रेस किए। अब यहाँ देखिए इसको आप जो है खिसका सकते हैं कुछ इस टाइप से। देखिए इस टाइप से खिसकाइए, आप इसको जितना खिसकाइएगा उतना वो बड़ा होगा। मान लीजिए इतना बड़ा हो गया। और एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, ये बड़ा तो हो गया, लेकिन देखिए यहाँ पे एक आपको एक ब्लू कलर का दिखेगा लाइन, ये स्टेज है आपको। अगर इसके बाहर कोई चीज़ है तो वो आपको नहीं दिखेगा, यहाँ इसके अंदर होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इसको ड्रैग कर सकते हैं लेफ्ट राइट किधरों। अभी देखिए सिंबल बना, हम मान लीजिए इसको इस तरफ से हम इधर करते हैं, देखिए कुछ इस टाइप से जो है हम इसको सीन में लेके आते हैं। हमारा जो है सीन यहाँ पे है, यहाँ पे लेके आए। इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ और अभी देखिए ये हमारा आ गया। अभी मैं इसको राइट बटन क्लिक करता हूँ और क्लासिक ट्विन करता हूँ। देखिए अब देखिए यहाँ से हम चलाते हैं इसको, देखिए देखिए धीरे धीरे जो है ये जूम हो गया कैरेक्टर। अब जूम जब हो गया, अब क्या हुआ, ये कैरेक्टर देखिए ये इस तरफ चला गया। अगर इसके बाहर निकल जाएगा तो वो कैरेक्टर दिखेगा नहीं। तो हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एफ सिक्स एक लगाते हैं, एफ सिक्स प्रेस करते हैं और अब की बार क्या करेंगे, हम इस कैरेक्टर को यहाँ पे हमको सेट करना, क्योंकि अभी कैरेक्टर जो है ये ब्लू फ्रेम जो आ रहा है इसके बाहर है, मतलब वो हमारे स्क्रीन से बाहर हो गया, वो दिखेगा नहीं। तो हमको क्या करना पड़ेगा, देखिए इसको इस टाइप से ड्रैग करते हैं। अब जो है लेफ्ट माउस को क्लिक करके आप इसको ड्रैग करिए इस तरह से। अब ये हमारा स्क्रीन बीच में आ गया, ये लड़का हमारा बाहर हो गया। यहाँ से राइट बटन क्लिक करते हैं, क्लासिक ट्विन करते हैं और अभी मैं आपको चलाऊं, देखिए कंट्रोल इंटर प्रेस करता हूं, देखिए देखिए धीरे धीरे जूम बड़ा हो गया स्क्रीन पे। अब देखिए जो जा रहा किसान, तो मेरा कैमरा भी इस तरफ आ रहा है, आप देख सकते हैं जूम हो गया। अगर देखिए कैरेक्टर इस तरफ जा रहा है तो हमारा कैमरा भी इस तरफ जा रहा है। तो इस टाइप से कोई भी सीन को आप जो है क्रिएट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए थैंक यू।